जब बालक जन्म लेता है तो बचपन में अपनी भावाभिव्यक्तियों से अपने पैर फटकार कर या पैर मार कर वह इस बात की अभिव्यक्ति करता है कि वह भूखा है। यानी इन्हीं सभी क्रियाओं से नृत्य का जन्म हुआ और मानवीय अभिव्यक्तियों का सबसे बेहतर माध्यम माना गया, सबसे रसमय माध्यम माना गया नृत्य को। drishti IAS के Indepth प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। आज हम महाराष्ट्र में अभी हाल ही में Lavani नृत्य को लेकर क्या कुछ यहाँ controversy उत्पन्न हुई है और इस controversy के पीछे क्या कारण है, इस पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि आज के सेशन में हम किन बिंदुओं पर चर्चा करने वाले हैं और किन किन मुख्य मुद्दों पर आज हम यहाँ डिटेल से डिस्कशन करेंगे या बात करेंगे। आज का हमारा एपिसोड होगा महाराष्ट्र का लोक नृत्य Lavani विवादों में क्यों, यानी Lavani नृत्य को लेकर अभी हाल ही में यह सुर्खियों में क्यों आ गया है और Lavani नृत्य आखिर चर्चा में क्यों बनी हुई है। देखेंगे सबसे पहले हम खबर को कि यह खबर कहाँ से ली गई है और इसके साथ इसकी चर्चा में बने रहने के पीछे क्या कारण है। इसके बाद जानेंगे कि यह पूरा मामला क्या है, यानी इस मामले को सुर्खियों में बने रहने के पीछे क्या कुछ वजहें हैं इसकी। इसके बाद जानेंगे Lavani नृत्य के बारे में कि Lavani नृत्य है क्या, इसकी कौन कौन सी शैलियां हैं, इसकी कौन कौन से प्रकार हैं। फिर आज के सेशन पर आधारित एक प्रश्न होगा जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। यदि हम बात करें कि आखिर यह मामला है क्या और इसके खबर में आने के पीछे क्या वजहें हैं, इसे किस न्यूज़पेपर में प्रकाशित किया गया है, तो इसे लगभग सभी न्यूज़पेपर ने कवर किया है क्योंकि यह एक खास लोक कला है, खास लोक नृत्य है और कहीं ना कहीं वह महाराष्ट्र की राजनीतिक पार्टी से जुड़ा हुआ विषय है। खबर क्या है, इसे हमने the Indian express से लिया है। खबर है what is Lavani and why is Maharashtra's folk dance form in controversy, यानी महाराष्ट्र का ये लोक नृत्य या फोक डांस आखिर controversy में क्यों आ गया है और Lavani आखिर है क्या। सबसे पहले देखेंगे कि आखिर यह चर्चा में क्यों है। चर्चा में बने रहने के पीछे कुछ कारण बताए जा रहे हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है कि एनसीपी नेता Ajit Pawar ने अभी हाल ही में अपने पार्टी के सदस्यों को कुछ निर्देश दिए हैं। निर्देश में क्या कुछ चीजें शामिल की गई हैं कि जो भद्दे प्रदर्शन के रूप में यहाँ Lavani नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है भद्दे तरीके से, उनमें प्रतिबंध लगाने की बात कही इन्होंने। अपनी पार्टी के ही कुछ सदस्यों को ऐसा ना करने की सलाह इन्होंने दी है। इसके बाद यह पूरी Lavani संस्कृति जो है इसके पतन का मुद्दा सुर्खियों में बना हुआ है, क्योंकि कई बार कई लोगों ने, जो वहाँ की Lavani नृत्यांगनाएं हैं काफी पुरानी, उन्होंने यहाँ पर controversy बताई है कि आखिर Lavani नृत्य को लेकर इतनी बुरी या अश्लील तरीके से इसे क्यों प्रेजेंट किया जा रहा है, जबकि यह महाराष्ट्र के फोक कल्चर या हम कहें फोक डांस को रिप्रेजेंट करता है।
आइए जानते हैं पूरे मामले को कि आखिर इससे संबंधित पूरा मामला क्या है। यदि हम इससे संबंधित पूरे मामले की बात करें कि यह मामला शुरू कहाँ से होता है, तो दरअसल महाराष्ट्र में कई राजनेताओं ने अपनी पार्टियां ऑर्गेनाइज की और पार्टी ऑर्गेनाइज करने के साथ ही उन्होंने धुले की 26 वर्षीय Lavani कलाकार Gautami Patil को बुलाया। Gautami Patil को कई पार्टियों में शामिल किया गया। इन्होंने अपने Lavani नृत्य का प्रदर्शन किया कुछ ऐसे कपड़ों को पहनकर और अश्लील तरीके से, जिसके बाद डीजे में इन्हें डांस करते हुए Lavani का प्रस्तुतिकरण करते हुए देखा गया। ऐसे में वहां के जो प्रमुख कलाकार रहे हैं, जो Lavani नृत्यांगना रही हैं, उन्होंने इसका विरोध किया और विरोध में उन्होंने क्या कहा, एनसीपी के एक सांस्कृतिक प्रकोष्ठ की बैठक हुई थी जिसमें Lavani नृत्यांगना है कौन, Megha Ghadge, इन्होंने इस संबंधित शिकायत दर्ज की और शिकायत में उन्होंने कहा कि ऐसे महाराष्ट्र के जो फोक डांस है या उसके जो कल्चर है उसको प्रेजेंट करने वाला जो ये नृत्य है उसे कहीं ना कहीं अश्लील बनाया जा रहा है और इसे रोकने की जरूरत है। इससे संबंधित उन्होंने यहाँ पर शिकायत दर्ज की थी। इसके बाद उन्होंने यह भी कहा कि यह केवल भीड़ में करने वाला नृत्य नहीं है और ऐसी पार्टियों को केवल भीड़ इकट्ठा करने के लिए ऐसे कदम को उठाने से बचना चाहिए, क्योंकि यह महाराष्ट्र के जो लोक गीत है, जो लोक नृत्य है, इसके कल्चर को यहाँ पर उस कल्चर के पतन की ओर इसे ले जा रहा है। तो इसलिए यह पूरा मामला सुर्खियों में आ गया है। अब यहाँ जानना जरूरी है सबसे पहले कि आखिर Lavani नृत्य क्या है और यह महाराष्ट्र की इस कल्चर से कितने समय से जुड़ा हुआ है, महाराष्ट्र के किन किन चीजों को यह रिप्रेजेंट करता है। यदि हम बात करें Lavani नृत्य के बारे में, तो दरअसल यह महाराष्ट्र में लोकप्रिय लोकगीत और नृत्य प्रदर्शन की एक कला है, एक प्रकार का नृत्य प्रदर्शन ही है, आप ऐसा कह सकते हैं। यदि हम Lavani की बात करें कि Lavani शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, तो शब्द की उत्पत्ति हुई है लावण्य से। लावण्य का अर्थ है सौंदर्य यानी ब्यूटी, यानी सौंदर्य और ब्यूटी को रिप्रेजेंट करने वाले लावण्य से ही इस गीत की या इस नृत्य की यहाँ पर उत्पत्ति हुई है, इसलिए इसे Lavani नृत्य कहा जाता है। यदि बात करें महाराष्ट्र के संदर्भ में ही कि यह महाराष्ट्र का कौन सा नृत्य है, तो दरअसल यह महाराष्ट्र का एक पारंपरिक लोक कला है, यानी महाराष्ट्र की एक पारंपरिक लोक कला है जिसे कई सदियों पहले से शुरू किया गया है। इसमें महिला नर्तक चमकीले रंगों की लगभग 9 गज लंबी साड़ी पहनती है और हैवी मेकअप के साथ घुंघरू पहनकर यह नृत्य किया जाता है। यानी इसकी खास विशेषता क्या है कि इसमें 9 गज लंबी साड़ी होती है और घुंघरू पहनकर ढोलक की थापों के आधार पर ही यह नृत्य किया जाता है, जिसमें कुछ भाव भंगिमाएं भी शामिल होती हैं, खासकर पैरों की और आंखों या कहें कि फेस की कुछ भंगिमाएं इसमें शामिल होती हैं। इसमें लाइव दर्शकों के सामने मंच पर ढोलक की थाप पर प्रस्तुति की जाती है। कुछ ऐसी होती हैं Lavani नृत्यांगनाएं जिनकी आप तस्वीर देख सकते हैं, जिसमें 9 गज लंबी साड़ी का इस्तेमाल करके इसे पहना जाता है, हैवी मेकअप और यहाँ पर आभूषण आदि पहनकर इस नृत्य को किया जाता है।
यदि हम बात करें इसी नृत्य के संदर्भ में कुछ और महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में, तो दरअसल यह एक स्वदेशी कला है, यानी महाराष्ट्र की अपनी कल्चर को रिप्रेजेंट करती है। इसे महाराष्ट्र के कई हिस्सों में और मध्य प्रदेश के कुछ दक्षिणतम जिलों में भी यह नृत्य किया जाता है। Lavani का अपना कई सदियों पुराना इतिहास रहा है। बात करें कि अपने पीक पर कब पहुंचा, यानी इसकी खास वह समय जब इसे ऊंचाइयों पर ले जाया गया, तो दरअसल 18वीं शताब्दी में पेशवा युग में विशेष इसे लोकप्रियता हासिल हुई थी। और इसमें कौन कौन से लोग शामिल थे जिन्होंने इसे इस खास ऊंचाई पर पहुंचाया, तो दरअसल इसमें होनाजी बाला, राम जोशी, प्रभाकर आदि मराठी कवियों ने इसे नई ऊंचाइयां प्रदान करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। यदि बात करें कि परंपरागत रूप से इस नृत्य को किसके सामने प्रदर्शित किया जाता था, तो राजाओं, सामंतों के सामने परंपरागत तरीके से यह एक प्रदर्शन का केंद्र रहा है और इसे इसी तरीके से इन्हीं के सामने प्रदर्शित किया जाता था। लेकिन Lavani की विशेष प्रस्तुति कब मानी जाती है? जब सेना, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि महाराष्ट्र में कई युद्ध हुए हैं और एक समय पर वह युद्ध का गढ़ भी रहा है, तो ऐसे में उस समय जो युद्ध विराम की अवस्था होती थी तो सैनिकों को मनोरंजन के लिए, उनके मनोबल को बढ़ाने के लिए इस नृत्य की प्रस्तुति की जाती थी। इसलिए उस समय इसे कुछ खास भंगिमाओं के साथ या हम कहें सेंशुअल तरीके से प्रदर्शित किया जाता था। इसलिए उस समय Lavani का खास महत्व रहा है, क्योंकि यह सैनिकों के मनोबल को बढ़ाने के लिए यहाँ उस समय प्रस्तुत किया जाता था। Lavani के संदर्भ में ही यदि इसके शैली और प्रकार की बात करें कि इसकी मुख्यतः परफॉर्मेंस के आधार पर कौन कौन सी शैलियाँ यहाँ इसके प्रकार रहे हैं, तो दरअसल परफॉर्मेंस के आधार पर इसे दो शैलियों में डिवाइड किया गया है या दो प्रकारों में डिवाइड किया गया है, जिसमें है फडाची Lavani और बैठाकीची Lavani. यदि हम फडाची Lavani की बात करें तो यह एक प्रकार का ऐसी नृत्य प्रस्तुति है, Lavani का वह प्रस्तुतिकरण है जिसमें बहुत अधिक दर्शकों के सामने यह सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित किया जाता है, यानी काफी भीड़ होती है, पब्लिकली इसे प्रदर्शित किया जाता है, तो इसे क्या कहा जाता है? फडाची Lavani. और यदि हम बैठाकीची Lavani की बात करें तो इसमें चुनिंदा दर्शकों के सामने एक खास संलग्न कक्ष में ही इसे निजी तौर पर प्रस्तुत किया जाता है, तो इसे कहते हैं बैठाकीची Lavani. यदि ही Lavani के विषयों के संदर्भ में ही बात करें तो दरअसल इसमें कई विषय शामिल होते हैं, लेकिन मुख्यतः इसमें दो भाग होते हैं। इस नृत्य के दो भाग होते हैं। पहला कौन सा होता है? निर्गुणी Lavani. निर्गुणी Lavani में दार्शनिक या कहें फिलोसॉफिकल थीम शामिल होती है। फिलोसॉफिकल थीम यानी निर्गुणी तरीके से Lavani नृत्य को प्रदर्शित करना। आपको वह समझना होगा कि इस Lavani नृत्य को किस लिए प्रदर्शित किया जा रहा है और आखिर उसकी भाव भंगिमाओं के आधार पर, ढोलक की थाप के आधार पर उसकी फिलोसॉफिकल थीम को आपको यहाँ जानना होगा। जबकि जो दूसरा प्रस्तुतिकरण है, इसका जो दूसरा भाग है वह है श्रृंगारी Lavani, जिसे सेंसुअल तरीके से प्रदर्शित किया जाता है। श्रृंगारी यानी श्रृंगार रस का प्रदर्शित करने वाली Lavani या ऐसा नृत्य, इसलिए इसे श्रृंगारी Lavani के रूप में भी जाना जाता है।
यदि Lavani की कई शैलियों के संदर्भ में बात करें तो इसमें कई शैलियां हैं, लेकिन मुख्य रूप से यानी इसकी सबसे लोकप्रिय शैली है Shringarik यानी कामुक प्रकार की शैली, जिसमें गीत अक्सर छेड़ने वाले होते हैं और जिसमें कामुक नृत्य कदम और नाजुक इशारों के साथ इसे प्रस्तुत किया जाता है। दरअसल Lavani नृत्य में मुख्य रूप से उस समय की सभी सामाजिक जो स्थितियां रही हैं उसे लेकर भी रिप्रेजेंट किया जाता रहा है। इसमें श्रृंगार की खास विशेषता है, यानी Lavani नृत्य को Shringarik रस के साथ प्रदर्शित किया जाता है और प्रस्तुत किया जाता है, इसलिए Lavani का खास महत्व है महाराष्ट्र में। और ऐसी भाव भंगिमाओं से हटकर अब उसमें कुछ अश्लीलता के तत्व शामिल कर लिए गए हैं, इसलिए कहीं ना कहीं महाराष्ट्र के लोकगीत, लोक नृत्य और कहें लोक कला के प्रदर्शन में जो कि यहाँ पर बदलाव देखा जा रहा है, तो ऐसे ही में जो Lavani नृत्य है एक बार फिर से सुर्खियों में बनी हुई है। अब आइए आज के सेशन पर हम आज का प्रश्न देखते हैं कि आज के सेशन पर हमने क्या प्रश्न फ्रेम किया है। इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन Lavani के बारे में सही है या है? कथन है यह महाराष्ट्र में लोकप्रिय लोकगीत और नृत्य प्रदर्शन है। और दूसरा, 11वीं शताब्दी में इसे विशेष लोकप्रियता मिली थी। कूट है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो Lavani नृत्य के बारे में दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है, आपको इसका जवाब कमेंट सेक्शन में देना है। इसके साथ ही अन्य टॉपिक से रिलेटेड जानकारी के लिए drishti IAS के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।